दोस्तो भारत और अफगानिस्तान के बीच चल रहे तीन टीटवंटी मैचों की सिरीच के पहले मुकाबले में सीवम दुबे ने अपनी बल्ले बाजी और गेंद बाजी से सब को हैरान कर दिया सीवम दुबे ने अपने और राउंड परदर्शन से सभी किर्केट प्रेमियों का दील तो जीता ही साथ ही मैच के बाद भारतिय टीम के पूर्व कप्तान एमेस दौनी के बारे में ऐसी बात ही कही जिससे सभी हैरान रह गए तो दौबे ने क्या कहा एमेस दौनी के बारे में उनके बयान का पूरा वीडियो में आगे दिखाऊंगा तो उसके लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा लेकिन उसे पहले दोस्तों अगर आप भी मानते हैं के एमेस दौनी एक बेहतरीन कप्तान है तो इस वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भुलिएगा तो दोस्तों अफगानिस्तान के खिला पहले टी-20 मुकाबले में सीवम दूबे ने अपने गेंद और बल्ले दोनों से ही कमाल का खेल दिखाया और भारतिये टीम को जित दिलाई तोस जितकर भारती कप्तान रोहित सर्मा ने पहले गेंद बाजी करने का फैसला किया और इस फैसले को सही साबित किया भारतिये गेंद बाजो ने फिर भी अंतीम के ओबरों में अफगानिस्तान के बले बाजो ने ताबर तोड़ रन बटोरे और 20 उबर में 5 बिकेट गव रही और दूसरे ही गेंद पर कप्तान रोहित सर्मा और सुबमन गिल के बीच खराव रनिंग बीट्विन दे बिकेट के कारण रोहित सर्मा रन आउट हो गए जबकि सुबमन गिल भी 23 रन बना कर चलते बने और टीम का इसकोर था सिर्फ 20 रन तब बैटिंग करने उतरे सि ने नाम किया सिवम दूबे ने 40 गंदों पर नबाद 60 रन बनाए जिसमें उन्होंने पांच चोके तो वहीं संदार दो छक्के लगाए सिवम दूबे को उनके और राउन परदर्शन के लिए मैन आउप दब मैच चुना गया मैच के बाद सिवम दूबे ने जीयो सिनेमा स में परदर्शन करना है उन्होंने मुझे दो तीन टीप्स दिये हैं और मेरी बल्लेबाजी को भी रेटिंग दी थी यही वज़ा है कि मेरा कॉन्फिडेंस बड़ा है सिवम दूबे की बल्लेबाजी को आप 10 में से कितने नंबर देंगे नीचे कॉमेंड बोक्स में जरूर बताएं आपको बता दे दोस्तों की सिवम दूबे MS धोनी की कप्तानी में IPL की सबसे सफल टीमों में से एक चन्नेई सुपर किंग्स की तरफ से कहलते हैं भारत और अफगानिस्तान के बीच दूसरा T20 मुकाबला 14 जनवरी को होलकर स्टेडियम इंदोर में साम 7 बज़े से खिला जाएगा